दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2022 में पंजाब में किस धरम के मानने वालों की कितनी जनसंख्या है यानि सिख, हिंदू, मुस्लिम, इसाई, जैन, बौध और पंजाब की टोटल जनसंख्या 2022 में कितनी है 2022 में पंजाब में कितने जिले हैं और पंजाब की राजधानी कौन सा सहर है। चलिए तो शुरू करते हैं स्वाबत है आप सबीका हिंदी फैक्ट अर एन में दोस्तों पंजाब की मुख्य भासा पंजावी है। इसके अलावा यहां हिंदी उर्दू भासा भी बोली जाती है पंजाब की राजधानी गुलावों की नगरी चंडीगड है यहें दो राज़्यों की राजधानी है हर्याना और पंजाब कहा जाता है आजादी के बाद जब देश का बटवारा हुआ था तब पंजाब की राजधानी लाहोर को बदल कर सिमला को बनाया गया था बाद में सन 1950 में चंडीगड को पंजाब की राजधानी बनाया गया था 1966 में जब हर्याना को पंजाब से अलग करके नया राज्ये बनाया गया तब से चंडीगड पंजाब और हर्याना की राजधानी है। चलिए अब जानते हैं पंजाब में कितने जिले हैं और इन सभी जिलों के नाम। 2022 में पंजाब में तेईस जिले हैं। दोस्तों तो ये थे पंजाब के तेईस जिलों के नाम। चलिए अब जानते हैं 2022 में पंजाब की धरम के अनुसार कितनी जनसंख्या है यानि पंजाब में किस धरम के मानने वाले कितने लोग रहते हैं और 2022 में पंजाब की टोटल जनसंख्या कितनी है दोस्तों पंजाब में पहले इस्थान पर आते हैं सिख धरम को मानने वाले लोग जिनने हम सरदार जी भी कहते हैं 2022 में पंजाब में सिखों की जनसंख्या एक कड़ोर 75,95,000 है और दूसरे इस्तान पर आते हैं हिंदू धरम को मानने वाले लोग पंजाब में हिंदू जनसंख्या एक कड़ोर 17,49,000 है और तीसरे इस्तान पर आते हैं इसलाम धरम को मानने वाले लोग यानी मुसल्मान 2022 में पंजाब में मुसलिम जनसंख्या 5,88,770 है चोथे इस्तान पर आते हैं इसाई धरम को मानने वाले लोग पंजाब में इसाईयों की जनसंख्या 3,82,844 है इसके बाद बौद 36,541, जैन 49,570, अगोसे 93,268, अन्य धरम को मानने वाले 11,968 चलिए अब जानते हैं 2022 में पंजाब की टोटल जनसंख्या कितनी है 2022 में पंजाब की टोटल जनसंख्या 3,05,1026 है दोस्तों अब तक आपको पता चल ही गया होगा पंजाब की जनसंख्या और पंजाब में किस धरम को मानने वाले कितने लोग रहते हैं जानकारी पसंद आई हो तो हमारे चैनल हिंदी फैक्ट आरेंगो सस्क्राइब कर ले